bollywood के सुपरस्टार शाहिद कपूर आज यानी 25 फरवरी को अपना जन्मदिन मना रहे हैं। वो अपनी दमदार एक्टिंग से अपने किरदार में जान डाल देते हैं। शाहिद उन स्टार किड्स में से एक हैं जिन्हें फिल्म इंडस्ट्री में जगह बनाने के लिए काफ़ी संघर्ष का सामना करना पड़ा। उन्होंने अपने करियर में काफ़ी उतार चढ़ाव का सामना किया। उनके पिता अभिनेता पंकज कपूर और मां अभिनेत्री नीलम आजमी इंडस्ट्री के जाने माने कलाकारों में से एक हैं। वो जब चार साल के थे तब उनके माता पिता का तलाक हो गया था। आज शाहिद bollywood के पॉपुलर और बड़े एक्टर में से एक हैं। उन्होंने कई बड़ी फिल्मों में काम किया है, लेकिन उनके करियर में एक दौर ऐसा भी था जब उन्होंने BCGROUND DANCER के तौर पर काम किया। शाहिद दिल तो पागल है और ताल जैसी कई bollywood फिल्मों में BCGROUND DANCER के तौर पर नजर आए। इसके बाद एक्टर कई विज्ञापन में भी नजर आए। लंबे संघर्षों के बाद साल 2003 में शाहिद ने फिल्म इश्क विश्क से bollywood में कदम रखा। इस फिल्म में उन्हें काफ़ी पसंद किया गया था। इसके बाद शाहिद bollywood की कई फिल्मों में लीड रोल में नजर आए। उन्होंने फिदा, दिल मांगे मोर, दीवाने हुए पागल, वाह लाइफ हो तो ऐसी आदि फिल्मों में काम किया। साल 2006 में आई सूरज बड़जात्या की फिल्म विवाह उनके करियर की सबसे बड़ी हिट साबित हुई। इस फिल्म में उनके अभिनय को काफ़ी पसंद किया गया। इसके बाद साल 2007 में इम्तियाज़ अली की फिल्म जब we met में आदित्य कश्यप के रोल में नजर आए। शाहिद की ये फिल्म उनके करियर की हिट फिल्मों में से एक है। साल 2009 में आई विशाल भारद्वाज की फिल्म कमीने में शाहिद ने दमदार एक्टिंग की, जिसकी वजह से उन्होंने काफ़ी सुर्खियां बटोरी। वो हैदर, उड़ता पंजाब, पद्मावत और कबीर सिंह जैसी कई शानदार फिल्मों में भी काम कर चुके हैं। शाहिद को फिल्म फेयर का बेस्ट एक्टर अवार्ड मिल चुका है। साल 2016 में शाहिद ने एक इंटरव्यू में अपने संघर्षों के दिनों को साझा किया। उन्होंने बताया कि शुरुआती दिनों में ऐसा कई बार होता था कि उनके पास खाने के पैसे और ऑडिशन देने जाने के लिए किराया नहीं होता था। bollywood में एंट्री मिलने से पहले करीब 100 फिल्मों में रिजेक्ट होना पड़ा था। उसके बाद उन्होंने इश्क विश्क से अपने bollywood career की शुरुआत की थी। आज शाहिद इंडस्ट्री के टॉप एक्टर में गिने जाते हैं।